फ्रेंड्स, आप अपने सेलफोन के अंदर सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र जो है वो ओपन कर लें। उसके बाद आपको यहाँ पे टॉप पर थ्री डॉट दिखाई दे रहे होंगे, आपको इन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको डेस्कटॉप साइट पे यहाँ पे टिक कर देना है, ओके। और उसके बाद आपको यहाँ पे टाइप करना है J K S S B dot N I C dot in. उसके बाद आप इसको सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पे आपको मिलेगा online application form link class fourth. Okay friend, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से पेज खुलकर आ जाएगा और नीचे आप देख सकते हैं दोनों लिंक जो है अवेलेबल है। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे टॉप पे कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन। अगर आपने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं की, सबसे पहले आपको यहाँ पे क्या करनी है, रजिस्ट्रेशन करनी होगी। आपको इस पर क्लिक करना है। आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह से ये फॉर्म आएगा। तो फ्रेंड्स, बहुत सारे कैंडिडेट्स क्या करते हैं, गलती कर देते हैं अपने नेम में। दोस्तों याद रखिए, आप जब रजिस्ट्रेशन करेंगे तो ये नेम बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे अपना नेम जो है वो बिल्कुल सही से डालें, क्योंकि बार बार यहाँ पे करेक्शन नहीं हो पाएगी। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका अगर मिडिल नेम है तो लिखिए, नहीं है तो आप लास्ट पे लिखिए। आगे समझ, तो ये ध्यान रखिए। अगर आपका नेम जो है सिर्फ दो लेटर्स के अंदर है, जैसे दो वर्ड्स के अंदर है, सॉरी, जैसे मोहम्मद आसिफ, तो आप फर्स्ट नेम मोहम्मद लिखिए और लास्ट नेम आसिफ लिखिए और मिडिल नेम कुछ मत लिखिए। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद आपको यहाँ से जेंडर मेल सेलेक्ट कर लेना है। ओके फ्रेंड्स, आपकी जो भी है, मेल है फीमेल है जो भी। उसके बाद आपको यहाँ पे एक चीज़ याद रखनी है, ईमेल और mobile नंबर डालना है। ओके फ्रेंड्स, मैं अपना ईमेल और mobile नंबर डाल लेता हूँ। आपको यहाँ पे ईमेल और mobile नंबर बिल्कुल ठीक डालना है, गलत नहीं डालना। ओके फ्रेंड्स, ये याद रखिए और ध्यान से रखिए, क्योंकि आपकी सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो आपकी मेल पे आएगी, इसलिए आपकी ईमेल जो है वो बिल्कुल सही होनी चाहिए। फ्रेंड्स देख सकते हैं, मैंने अपनी ईमेल एड्रेस और mobile नंबर जो है वो बिल्कुल डाल लिए हैं। आप इसको एक या दो बल्कि तीन बार इसको चेक करें कि आपकी मेल जो है वो बिल्कुल ठीक है या नहीं है। उसके बाद ही आपको क्या करना है, यहाँ पे अपना पासवर्ड जो है डालना है। तो पासवर्ड आपको क्या करना है फ्रेंड्स, तो उसके बाद आपको क्या करना है, अपना पासवर्ड डाल देना है और दोनों पासवर्ड जो है वो सेम है। फॉर एग्जांपल जैसे कि मैंने आपको दिखा दिया, आप अपना पासवर्ड रख लीजिए। ओके, उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर देनी है। आप जैसे ही रजिस्टर पे क्लिक करेंगे, आपका पेज जो है रीडायरेक्ट होके आपका पेज जो है वो नेक्स्ट पेज में ओपन हो जाएगा। फ्रेंड्स, उसके बाद आप इस पेज पर पहुंच जाएंगे। यहाँ पे आपके पास दो एडवर्टाइजमेंट नंबर जो है, जॉब नेम आप देख सकते हैं। एक तो अपॉइंटमेंट टू क्लास फोर्थ के लिए एप्लीकेशन फॉर्म लग रहे हैं और दूसरे जो है पोस्ट ऑफ अकाउंट assistant के लिए। तो आपको क्या करना है, अब अकाउंट assistant पे अप्लाई करना है, तो इसके आगे अप्लाई नाउ पे क्लिक कर लेना है। ओके फ्रेंड्स, आप जैसे ही अप्लाई नाउ पे क्लिक करेंगे, थोड़ा वेट लीजिए क्योंकि नेटवर्क थोड़ा सा स्लो है। उसके बाद आप यहाँ से रीडायरेक्ट होके नेक्स्ट पेज पर जो है वो पहुँच जाएंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो फर्स्ट पर्सनल डिटेल, सबसे सबसे पहले यहाँ पे आपको अपनी पर्सनल डिटेल भरनी है। सैल्यूटेशन यहाँ पे पूछा गया है, तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर लें मिस्टर। ओके, अगर आप उसके बाद आपको यहाँ पे फादर नेम्स, आपने पापा का नाम यहाँ पे आपको फिलअप कर देना है।
ओके फ्रेंड्स, उसके बाद आपको अपनी मम्मा का नाम यहाँ पे जो है वो डाल देना है। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद मेल ऑलरेडी सिलेक्ट है। उसके बाद अपने यहाँ से डेट ऑफ बर्थ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ यहाँ पे कैलेंडर इस तरह से आ जाएगा। उसके बाद आपको सबसे पहले ईयर सेलेक्ट करना है। ऊपर दिसंबर 210 दिखाई दे रहा है, आप 210 पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे इसकी साइड पे जो आपको एरो दिखाई दे रहा है इस पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक जैसे करेंगे आपको बैक साइड आ जाएगा, लेकिन आपको सेट करना है तो कैसे सेट करेंगे मैं आपको बता दूं। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद 2010 आपको यहाँ पे इस साइड दिखाई दे रहा होगा, लेफ्ट साइड जहाँ पे 210 फ्राइडे दिसंबर 31 लिखा है। आप जैसे इस पर क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने ईयर आ जाएंगे। यहाँ से आपने सबसे पहले ईयर जो है वो सिलेक्ट कर लिया डेट ऑफ बर्थ का। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद अपना मंथ जो है वो आपने सिलेक्ट करना है कि आपका मंथ यहाँ क्या है, तो इन एरो से जो है वो अपना मंथ जो है वो सिलेक्ट कर लें। ओके फ्रेंड्स, जैसे कि मेरा अक्टूबर है। ओके, और उसके बाद आपको यहाँ पे डे, तो डे क्या है वो आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद सेट पे क्लिक कर देना। तो इस तरह से आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो सिलेक्ट हो गई। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे एज ऑटोमेटिकली यहाँ पे निकल कर आ चुकी है। और उसके बाद यहाँ पे वेदर मैरिड, अगर आप मैरिड हैं तो येस करें, नहीं है तो नो। ओके फ्रेंड्स, मैं येस करूँगा। उसके बाद आप whether you are domicile of Jammu and Kashmir, yes बिल्कुल है, तो ये करके उसके बाद आपको यहाँ से अपनी डिवीज़न सिलेक्ट करनी है। आप जम्मू डिवीज़न के हैं या कश्मीर के, तो आप जिस डिवीज़न के हैं वो सिलेक्ट कर लें। उसके बाद आपको अपने यहाँ से डिस्ट्रिक्ट जो है वो सिलेक्ट कर लेनी है। ओके, मैं अपने यहाँ से डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट कर लेता हूँ। Okay friends, has domicile certificate been issue, if no domicile certificate needs to be produced at the time of document verification. तो अगर आपके पास नहीं है तो नो कर दो, लेकिन वेरिफिकेशन के टाइम जो है वो आपको क्या करनी पड़ेगी, लानी पड़ेगी। ओके फ्रेंड्स, इस टाइम मैं नो करूंगा क्योंकि अभी मेरे पास नहीं है। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरह से हमारा जो फर्स्ट जो पर्सनल डिटेल था वो कवर हो चुका है। उसके बाद सेकंड परमानेंट एड्रेस आपसे पूछ रहे हैं, यहाँ पे आप अपना पूरा परमानेंट एड्रेस डाल दीजिए, हाउस नंबर, मोहल्ला, विलेज। ओके फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे अपना फिलअप कर देता हूँ। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद यहाँ पे डिवीज़न जो है वो ऑटोमेटिकली सिलेक्ट है क्योंकि हमने पिछले स्टेप में कर लिया है। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट भी कर लिया। अब हमें तहसील अपनी सिलेक्ट करनी है, जो भी आपकी तहसील है वो आप अपनी तहसील जो है वो सिलेक्ट कर लें। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद आपको अपना ब्लॉक जो है वो सिलेक्ट करना है, जो भी आपका जो है ब्लॉक है वो आप सिलेक्ट कर लें। ओके, तो मेरा ब्लॉक क्या है, ओके फ्रेंड्स, आप अपना ब्लॉक जो है वो सिलेक्ट करें। उसके बाद अपना जो panchayat है वो यहाँ पे अपनी panchayat जो है वो आप यहाँ पे लिख दें।
ओके, उसके बाद जो अपना पिन कोड है वो यहाँ पे डाल दें। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद आपको क्या करना है, सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। देख सकते हैं हम नेक्स्ट पेज पे आ चुके हैं, हमारा परमानेंट एड्रेस जो है वो सेव हो चुका है। अब यहाँ पे हमें पूछ रहे हैं क्या हमारा जो है करस्पॉन्डेंस एड्रेस जो है सेम है या नहीं। अगर आपका सेम है तो यस कर दे, अगर नहीं है तो आप क्या करें, दोबारा से अपना जो है नया वाला एड्रेस जहाँ पे अभी आप फ़िलहाल रह रहे हैं वो सिलेक्ट कर दें। तो मेरा सेम था, मैंने वही कर दिया। तो आप देख सकते हैं तो मेरी एज इट इज़ डिटेल पूरी की पूरी आ चुकी है। फिर मुझे क्या करना है, सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। फ्रेंड्स, उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे अब मुझे यहाँ पे कैटेगरी ऑफ एप्लीकेंट मांग, मांग, मांगी गई है, तो यहाँ पे मुझे कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। अगर आपके पास कोई भी कैटेगरी है, resident of backward area, R B A, S C A, S T A, E W S है, पी एस पी है, ओ एस सी है, कोई भी है, यहाँ से वो आप क्या करें सिलेक्ट कर लें। तो मेरे पास अभी फ़िलहाल कुछ भी नहीं है तो मैं ओपन मेरिट करूँगा। Are you specially abled person? Okay, तो क्या अब एबल्ड पर्सन है? तो बिल्कुल नहीं है। Employ of J and K government? तो बिल्कुल नहीं है। एक्स सर्विसमैन? तो बिल्कुल हम जो है वो नहीं है। ओके फ्रेंड्स, पे आप क्लिक करेंगे। ओके फ्रेंड्स, आप जैसे ही सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे आप यहाँ से नेक्स्ट पेज पे चले जाएंगे। ओके फ्रेंड्स, तो इस तरह से हम जो है नेक्स्ट पेज पे आ चुके हैं। यहाँ पे हमारा जो पेज आ चुका है application form for the post of account assistant panchayat. Okay, यहाँ से प्रेफरेंस आपको सिलेक्ट करना है। सबसे पहले आप किसको देंगे, तो यहाँ से हमने अपनी डिस्ट्रिक्ट जो है वो सिलेक्ट कर लेनी है। सबसे पहले आप यहाँ से कोई भी किसी भी डिस्ट्रिक्ट के अंदर जो है फॉर्म लगा सकते हैं। मैं सबसे पहला जो है अपनी डिस्ट्रिक्ट पुंछ का दूंगा प्रेफरेंस। उसके बाद यहाँ पे आप चाहे कितनी भी जो है प्रेफरेंस 22 डिस्ट्रिक्ट किसी के अंदर भी डाल सकते हैं। सेकंड आप किसका देंगे, उसके बाद आप इनको एक एक करके भर लीजिए, मैं भर लेता हूँ। ओके फ्रेंड्स, इस तरह से आपने जो प्रेफरेंस दे दी है सबकी सब जो डिस्ट्रिक्ट है वो यहाँ पे फिलअप हो जाएंगी। उसके बाद आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। फ्रेंड्स, हम नेक्स्ट पेज पे आ चुके हैं। उसके बाद हमें यहाँ पे पूछा है क्रिमिनल प्रोसीडिंग इफ़ एनी, अगर आपके खिलाफ कोई भी समझो क्रिमिनल केस है तो यहाँ पे यस कर दें, अदरवाइज़ नहीं है तो आप नो कर दें। ओके फ्रेंड्स, तो मैं सबको इस पर नो नो कर दूंगा। उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे मैं क्लिक करूंगा। यहाँ पे J and K state board select कर लिया है, आपका जो भी बोर्ड है सिलेक्ट करें। उसके बाद आप अपनी परसेंटेज यहाँ पे टाइप कर दें। मैट्रिक रिजल्ट डेट अपनी मार्कशीट ओपन करके वहाँ पे डेट देखिए कि आपकी जो है आपका जो रिजल्ट है वो कब हुआ है। ओके फ्रेंड्स, ओके फ्रेंड्स, मैंने जो है मैट्रिक की डेट जो है वो यहाँ पे डाल दी है। उसके बाद आपको ट्वेल्थ की यहाँ पे अपना बोर्ड सेलेक्ट करना है, क्या सी बी एस ई है, जे के बोर्ड है या दूसरा है कोई भी, आप वो यहाँ से सिलेक्ट कर लें। उसके बाद अपने यहाँ पे ट्वेल्थ की परसेंटेज जो है वो यहाँ पे आप इंटर कर दें। ओके फ्रेंड्स, अपनी परसेंटेज अच्छे से निकालें, उसके बाद इंटर करें। और उसके बाद यहाँ पे आपको डेट जो है वो ट्वेल्थ की डालनी है कि आपका, आपका जो रिज़ल्ट है वो ट्वेल्थ का जो है कब डिक्लेयर हुआ था। अपनी मार्कशीट को उठाएं और उस पर आप देख सकते हैं वहाँ पे आपकी डेट जो हो वो होगी।
ओके फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने जो है ट्वेल्थ की डेट भी जो है डाल दी है। उसके बाद आपको ग्रेजुएशन आपने जिस यूनिवर्सिटी से किया आप उसके यहाँ पे नाम लिख दें। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद आप यहाँ पे अपने कॉलेज का नेम जो है वो लिख दें, आपके कॉलेज का नेम क्या है। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे ग्रेजुएशन कॉलेज का नेम लिखने के बाद आपकी जितनी भी ग्रेजुएशन की परसेंटेज है आप वो यहाँ पे फिलअप कर दें। ओके फ्रेंड्स, मैं अपनी ग्रेजुएशन की जो परसेंटेज है वो यहाँ पे डाल देता हूँ। डालने के बाद आप अपनी यहाँ पे क्या करें, ग्रेजुएशन की परसेंटेज डाल दें और उसके बाद ग्रेजुएशन का रिज़ल्ट जिस डेट को हुआ है आपको वो यहाँ पे डाल देनी है कि आपका रिज़ल्ट जो है वो कब हुआ है। ओके ओके फ्रेंड्स, उसके बाद आपको यहाँ पे लिखना है अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट हैं तो आपको येस करना है। उसके बाद आपको पोस्ट ग्रेजुएशन यूनिवर्सिटी का नाम लिखना है, कॉलेज का नाम लिखना है, परसेंटेज और यहाँ पे डेट फिलअप करनी है। ओके फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने यहाँ पे अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन कॉलेज का नेम भी लिख दिया और ग्रेजुएशन परसेंटेज भी लिख दी और उसके बाद यहाँ पे जो मेरी पोस्ट ग्रेजुएशन रिजल्ट डेट है वो भी मैंने लिख दिया। अब मुझे अगर आपके पास पीएचडी है तो आप यहाँ पे इसको येस करके उसकी भी डिटेल जो है फिलअप कर दें, मेरे पास नहीं है तो मैं नो कर देता हूँ। Okay friends, save and continue पे क्लिक करने के बाद मैं जो है यहाँ से नेक्स्ट पेज पे पहुँच जाऊँगा। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद हम यहाँ पे नीचे देख सकते हैं, यहाँ पे हमें पूछा do you possess the prescribed education qualification as per the advertisement notification, बिल्कुल हाँ यस। और उसके बाद हम अपना एग्जामिनेशन सेंटर चूज़ कर लेते हैं जम्मू डिवीज़न, और उसके बाद हम सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर लेते हैं। ओके फ्रेंड्स, ओके फ्रेंड्स, उसके बाद आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं डिक्लेरेशन, आप इसको रीड कर सकते हैं। इसके अंदर यही है जो हमने अबो पूरी की पूरी जो हमने यहाँ पे डिटेल फिलअप की, इस ये जो है बिल्कुल ठीक है या गलत नहीं है। और उसके बाद जो एडवर्टाइजमेंट नोटिफिकेशन के अंदर हमें कहा गया था कि उसी के रिलेटेड हमने जो है इस पोस्ट के लिए अप्लाई किया, वो सब ये लिखा है। आप इसको पास करके पढ़ भी सकते हैं और देख भी सकते हैं। उसके बाद आप इस एप्लीकेशन फ़ी जो है आपको Charges करने हैं वो 350 करने हैं और ये नॉन रिफंडेबल है। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद आपको I agree पे क्लिक करके उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर लेना है। ओके फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे अब हमको यहाँ पे अपना लेटेस्ट फोटोग्राफ और यहाँ पे हमें अपना सिग्नेचर जो है वो अपलोड करना है और इसका साइज़ जो है वन एमबी से कम होना चाहिए। ओके फ्रेंड्स, हम यहाँ पे अपलोड कर लेते हैं। ओके फ्रेंड्स, दोनों फाइल जो है मैंने वो अपलोड कर ली हैं। चूज़ फाइल करने के बाद अपनी गैलरी से मैंने सेलेक्ट कर लिया इमेज और उसके बाद सिग्नेचर और उसके बाद अब मैं सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा। थोड़ा सा टाइम लेगा अपलोड होने में क्योंकि नेटवर्क बहुत स्लो है। जब तक अपलोड होता तब तक मैं इसको पास करता हूँ।
फ्रेंड्स तो आप देख सकते हैं इस तरह से हमारा जो ये फॉर्म है पूरा फिलअप हो चुका है। आप यहाँ पे रिव्यू डिटेल्स अपनी चेक कर सकते हैं। अगर आपके नेम में कुछ प्रॉब्लम है या किसी भी चीज़ के अंदर आपने यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ या फ़ोन नंबर, ईमेल जो भी है आप सब यहाँ पे देख सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद पूरी की पूरी डिटेल आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। यहाँ पे नीचे बिल्कुल बॉटम पे आके आप अपने देख सकते हैं यहाँ पे जो भी आपने पूरी डिटेल भरी और उसके बाद एप्लीकेंट फ़ोटो और एप्लीकेशन एप्लीकेंट जो है सिग्नेचर वो भी आ चुका है। अगर आपका यहाँ सब कुछ ठीक है तो यहाँ पे आपको नीचे क्या करना है, करना है check eligibility and continue to fee payment. Okay friends, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अब हम देखते हैं यहाँ पे हमारी एलिजिबिलिटी यहाँ पे आगे क्या आ रही है और उसके बाद हमको क्या करनी है, फ़ी पेमेंट करनी है। Okay friends, congratulation, you are eligible for this job profile, please pay application fee to finish application filling process. तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पे फ़ी पेमेंट के यहाँ पे इन्होंने दो गेटवे दिए हैं, जे एंड के बैंक और एच डी एफ सी। यहाँ पे आपके पास जो भी नेट बैंकिंग का प्रोसेस है, अगर आप जे एंड के बैंक से पे करना चाहते हैं तो सिलेक्ट करके कंटिन्यू टू पे पे क्लिक करें। और अगर आपके पास एच डी एफ सी के रिलेटेड उसका अगर आपके पास ए टी एम है तो अगर आपके पास नेट बैंकिंग है एच डी एफ सी की तो आप वो भी सेलेक्ट कर सकते हैं। मेरे पास जे एंड के बैंक है, मैंने यहाँ पे सेलेक्ट करके उसके बाद कंटिन्यू टू पे पे क्लिक किया है। तो आप देख सकते हैं please wait, you are being redirect to payment gateway. तो ओके फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे आ चुका हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो फ़ी है हमारी 350 है। ओके फ्रेंड्स, उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे नीचे यहाँ पे आप देख सकते हैं आप या क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, यहाँ पे लेफ्ट साइड आप सब चीज़ें पढ़ सकते हैं। यहाँ पे अगर आपके पास debit card plus ATM pin है या इंटरनेट बैंकिंग है, जो भी है, मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप debit card plus ATM pin करें। यहाँ पे अपना जो है डेबिट कार्ड सेलेक्ट करें, किस ब्रांच का है, सॉरी किस बैंक का है, जो भी बैंक आपके पास यहाँ पे है आप यहाँ पे देख सकते हैं। Bank of Baroda, bank of Maharashtra, bank of India, Canara bank, IDFC, Indian Overseas bank, IELTS, Karnataka, Punjab, Rajasthan, Shival, Union Bank of India. Okay friends, यहाँ पे आप जो भी सिलेक्ट करना चाहते हैं सिलेक्ट कर लीजिए। डेबिट कार्ड मैं सिंपल डेबिट कार्ड सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे डेबिट कार्ड जो है मेरा है वहाँ पे फिलअप करके यहाँ पे उसके ऊपर आप देख सकते हैं नंबर होगा, उसके ऊपर एक्सपायरी डेट होगी और उसके बाद कार्ड होल्डर नेम होगा और उसके बाद यहाँ पे आप सब फिल यहाँ पे जितनी भी डिटेल है फिलअप करके मेक पेमेंट क्लिक करेंगे। वहाँ पे आपके पास ओटीपी आएगा, ओटीपी क्लिक करने के बाद आपकी फ़ीस जो है वो पेमेंट हो जाएगी। इस तरह से आपकी एप्लीकेशन फॉर्म जो है वो सबमिट हो जाएगा। दोस्तों यही थी वीडियो। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ये इन्फॉर्मेशन दोस्तों को शेयर करें। Thank you guys, thank you for watching.